हेलो क्यूटीज़, आप सब लोगों का स्वागत है Movies Panghat में। आज हम बात करने वाले हैं she and her perfect husband की एपिसोड एट, नाइन एंड टेन की। एपिसोड एट की स्टार्टिंग होती है टेन पेंग से मिलने के लिए आ जाती है और उसको काफ़ी सुना रही होती है कि तुमने जो र्यूमर फैलाई है उसकी वजह से हमारी रेपुटेशन को बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहा है।
टैंक
और वो ये भी कह रही होती है कि सबको कंपनसेट करने के लिए तुम्हारी जैसी लॉ फर्म दस भी पूरी नहीं पड़ेंगी। फिर Qin Shi कहती है कि प्लीज़ आप परेशान मत होइए, इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। हमारी फर्म में एक थोड़ा छोटा सा मैनेजर था, उसने ये सारी गड़बड़ी कर दी। फिर वो एक वीडियो दिखाते हैं जिसमें उस मैनेजर ने पूरी खबर फैला दी थी, तो उन लोगों ने उसको लॉ फर्म से निकाल दिया था। और फिर डैनपिंग टैंग हुई के 25 मिलियन डॉलर भी वापस कर देती है और उससे कहती है कि अब से हम लोगों के बीच में कोई रिलेशनशिप नहीं रहेगा। और फिर वहाँ से चली जाती है। उसके जाते ही टैंग हुई बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है, वो Qin Shi के गले लग जाती है और उससे कहती है कि अब मुझे उससे कोई रिलेशनशिप की नहीं पड़ी है, मुझे मेरे पैसे मिल गए, यही बहुत बड़ी बात है। तो Qin Shi से बहुत खुश थी और वो उससे पूछती है कि बताओ तुम्हें इनाम में क्या चाहिए। Qin Shi कहती है कि आपको पता है मुझे क्या चाहिए। टैंगुई कह देती है कि ठीक है, मैं तुम्हें उसके लिए रिकमेंड तो कर सकती हूँ, बट फिर सारे partners के वोट चाहिए ना तुम्हें पार्टनर बनाने के लिए, तो कल एक डिनर पार्टी होगी, उसमें तुम अपने husband के साथ आ जाना। और फिर टैंगुई की बातों को सुन के Qin Shi को याद आ जाता है कि कैसे उसने बहुत सारे लॉ फर्म में ट्राई किया था, बट किसी ने भी उसको जॉब नहीं दी थी क्योंकि वो एक सिंगल लेडी थी। और फिर उसकी मेंटोर जिंग ने यहाँ पे बात की और ये बताया कि वो married है, इस वजह से उसको ये वाली जॉब पे मिली थी। तो वो कह देती है कि ठीक है, मैं अपने husband के साथ आ जाऊंगी। फिर दिखाते हैं Qin Wen Yu डिवोर्स पेपर पे साइन कर देता है और रैन मिमी को दे देता है और उससे कहता है कि अब मैं अपनी सारी चीज़ें तुम्हें दे दूँगा, अपना घर, अपने सारे पैसे और क्रेडिट कार्ड सब रैन मिमी को पकड़ा देता है और कहता है कि अब मैंने तुम्हें सब कुछ दे दिया और तब भी मैं तुम्हें डिवोर्स देने से नहीं रुकूंगा। Qin Wen Yu के जाते ही Qin Wen Yu की मदर रैन मिमी को समझाती हैं कि तुम टेंशन मत लो, तीन दिन बाद वो खुद ही वापस आ जाएगा और वो ऐसे ही है। अब तुम्हें देखो कितनी प्रॉब्लम हो रही है, कितनी चिंता हो रही है उसके लिए, पर जहाँ पे तुम्हें हार्ड होना है वहाँ पे तुम सॉफ्ट हो जाती हो। तो Qin Wen Yu की मदर रैन मिमी को अच्छे से समझाती है कि तुम टेंशन मत लो, सब ठीक हो जाएगा। तभी दिखाते हैं ली डाई मिस्टर क्याओ से कह रही होती है कि मुझे लगता है कि हमारी बात किसी ने सुन ली थी और उसी ने ये सब खबर फैलाई है, कहीं हम भी ना पकड़े जाएं। बट मिस्टर क्या उसको डांट देते हैं कि अब सब बातें ख़त्म हो गई है ना, उसको नौकरी से निकाल दिया गया है और क्या चाहिए। जिससे ली डाई को थोड़ी शांति मिलती है और वो सोचती है कि मैंने तो कुछ गलत किया ही नहीं। पर जब वो अपने ऑफिस में आके बैठती है तो उसको एक पेन ड्राइव मिल जाती है और जब वो उसको कनेक्ट करती है तो उसमें उसको एविडेंस मिल जाता है कि उसने ही ये काम किया था। जब वो और मिस्टर क्या वो बात कर रहे थे तभी उस वाले मैनेजर ने उन लोगों की बात सुन ली थी। फिर दिखाते हैं ली डाई के पास उस मैच मेकर का फ़ोन आता है और वो उससे कहती है कि जिस मिस्टर यांग के बारे में मैंने तुम्हें बताया था ना, उनसे अब तुम्हारा कांटेक्ट नहीं हो पाएगा क्योंकि उनकी अब गर्लफ्रेंड बन चुकी है। लीडाई को उस पर थोड़ा शक हो रहा था तो वो उससे पूछती है कि कहीं तुम्हारी एजेंसी में ऐसा तो नहीं होता कि लोग शादीशुदा हैं फिर भी सिंगल बन के रह रहे हों? तो वो कहती है ऐसा नहीं होता है, जो सिंगल होते हैं हम उनसे उनका प्रूफ मांगते हैं, तभी सारी बातें आगे होती हैं। तो लीडाई सोचती है कि मैं क्विंशी के रूम में जाके अभी उसके हस्बैंड की फ़ोटो देखती हूँ। तो जैसे ही वो क्विंशी के हस्बैंड वाला फ़ोटो देखने वाली थी तभी वहाँ पे क्विंशी आ जाती है और क्विंशी और लीडाई में ऐसी थोड़ी बातें होने लगती हैं क्योंकि लीडाई वो फ़ोटो देखना चाहती थी तो वो थोड़ी बात ऐसी टाल वाल रही थी, फिर अचानक से वो फ़ोटो गिरा देती है और फिर ऐसे उठाती है अपने आप ही फ़ोटो देख लेती है, बट उसमें क्विंशी के हस्बैंड का फ़ोटो था ही नहीं। फिर दिखाते हैं क्विंशी अपनी सारी टीम को ले जाती है लंच कराने के लिए। दूसरी साइड दिखाते हैं यांगुआ अपने घर पे आया था अपने सामान पैक करने के लिए। उसके डैड उसको काफ़ी समझा रहे थे कि तुम्हें इतनी जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी मॉम थोड़ी ऐसी गुस्सैल है बट वो भी तुम्हारे बारे में चिंता ही करती हैं। वो उसको काफ़ी परसुएट करते हैं बट यांगुआ उनकी सुनता नहीं है। फिर दिखाते हैं यांगुआ की मॉम हर फॉर्म में चेक कर रही थी कि क्विंशी उन्हें कहीं तो मिलेगी। फिर वो क्विंशी वाली लॉ फर्म में पहुंच जाती हैं और वहाँ पे रिसेप्शनिस्ट से बात कर रही होती हैं कि उन्हें क्विंशी से मिलना है, बट वो कहती है कि आप उससे अभी मिल नहीं सकती हैं। तभी वहाँ पे लीडाई आ जाती है और वो यांगुआ की मॉम से बात करने लगती है। यांगुआ की मॉम उससे क्विंशी के बारे में पूछती हैं तो लीडाई कह देती है कि वैसे वो बहुत अच्छी लॉयर है और ऐसे है वैसे है, काफ़ी ज़्यादा वो डिवोर्स केसेस हैंडल करती है, उसकी फ़ीस भी बहुत हाई फाई है, ऐसा है वैसा है। फिर यांगुआ की मॉम लीडाई से पूछ लेती हैं कि क्या आप मैरिड हो या सिंगल हो। तभी वहाँ पे लीडाई अपना वॉलपेपर चेंज करके यांगुआ का फ़ोटो लगा देती है और ऐसी अचानक से यांगुआ की मॉम को दिखा देती है। यांगुआ की मॉम जब उसको देखती है तो वो कहती है ये तो मेरे बेटे का फ़ोटो है। लीडाई कहती है कि ये तो यांगुआ है ना, इसको तो यहाँ पर सभी जानते हैं क्योंकि ये क्विंशी का हस्बैंड है। जिसे सुन के यांगुआ की मॉम शॉक्ड हो जाती है और वो कहने ही वाली थी कि क्विंशी मेरी बहू वगैरह नहीं है। तभी वहाँ पे क्विंशी पहुँच जाती है और वो वहाँ से लीडाई से कह देती है अब आगे मैं संभाल लूँगी। और फिर वो यांगुआ की मॉम से कहती हैं कि यांगुआ यहाँ पे आने वाला है, या तो आप उसके साथ आराम से चले जाना या उससे पहले आप मुझे ये बता दो कि आपने लीडाई से क्या क्या बोला है। यांगुआ की मॉम क्विंशी से कहती हैं कि मुझे अपने बेटे का पता है, उसके लिए तुम कुछ ज़्यादा ही अच्छी हो, तुम तो इतनी ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, तुम एक लॉयर हो, तुम्हें तो कोई भी बहुत अच्छा मिल जाएगा, तुम्हारे और मेरे बेटे के बीच में क्या चल रहा है और मेरे बेटे के पास इतना क्या अच्छा है कि तुम उसी से शादी करना चाहते हो। तभी वहाँ पर यांगुआ आ जाता है, वो अपनी मॉम से कहता है कि मॉम मैं ही आपको सारी बात बता देता हूँ कि हम लोगों के बीच में क्या पार्टनरशिप चल रही थी। पर तभी क्विंशी कहती है कि यांगुआ तुम बैठो, मैं मॉम से बात करती हूँ। और वो यांगुआ की मॉम से कहती हैं कि हम शादी करने वाले हैं, वैसे आपके बेटे में कोई अच्छा ही नहीं है और वैसे भी प्यार की वजह से तो शादियाँ सिर्फ अट्ठारह महीने ही चलती हैं, बट मैरिज एक पार्टनरशिप होती है और वो हमेशा चलती है। और फिर मैरिज के लिए जैसे मेरे व्यूज़ हैं वैसे ही यांगुआ के व्यूज़ हैं, इसलिए हम दोनों ने पार्टनरशिप कर ली और हम दोनों ही एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं। बट यांगुआ की मॉम ये सुनने के लिए तैयार नहीं थी। वो यांगुआ से पूछती है कि बेटा तू तो कभी शादी नहीं करना चाहता था ना, अब ये क्या बात हो गई है मगर यांगुआ कह देता है कि अब मेरे व्यूज़ चेंज हो गए हैं, मुझे शादी कर लेनी चाहिए। फिर भी यांगुआ की मॉम को प्रॉब्लम हो रही थी तो क्विंशी उनसे कह देती है कि आपको अपने बेटे से इतनी दिक्कत क्या है कि आप ये चाहती हैं कि आप अपने बेटे के लिए खुद ही कोई लड़की सेलेक्ट करें, जो उसकी चॉइस है उसको आप फॉलो नहीं करेंगी। फिर यांगुआ की मॉम क्विंशी से गुस्सा होकर जाने लगती हैं और अपने बेटे को ही वहाँ से ले जाती हैं और जाते जाते क्विंशी उनसे ये भी कह देती है कि नेक्स्ट टाइम पे अगर आप मेरे कभी इस लॉ फर्म में आए तो प्लीज़ मुझे नोटिस दे दीजिएगा और कभी भी मेरी बातों को मेरे कलीग से डिस्कस मत करिएगा। फिर यांगुआ जब जा रहा था तो वो देख लेता है कि क्विंशी ने शूज़ नहीं पहने हुए हैं तो वो अपनी मॉम से बोल देता है कि मैं रात को घर पे ज़रूर आ जाऊँगा, उनको प्रॉमिस भी कर देता है। और फिर वो जाता है क्विंशी के पास और उसको गोदी में उठा के ले जाता है उसके ऑफ़िस तक और रास्ते में उनके सारे कलीग्स देख रहे होते हैं, सारे एम्प्लॉयज़ देख रहे होते हैं। फिर लीडाई भी अपने ऑफ़िस से कान लगा के सुन रही थी कि क्विंशी और यांगुआ क्या बात कर रहे हैं। तो क्विंशी ने यांगुआ से पहले ही कह दिया था कि प्लीज़ धीरे धीरे बात करना, वरना साइड वाला कोई भी कुछ भी सुन सकता है। यांगुआ के इस रोमांटिक जेस्चर के बाद क्विंशी का ऐसे दिल फड़फड़ाने लगा था। वो सोचने लगी थी कि मैं इतने दिनों से इतनी ज़्यादा सिंगल रह गई क्या कि मुझे थोड़ा सा छोटा सा रोमांटिक जेस्चर भी इतना अच्छा लग रहा है। दूसरी साइड दिखाते हैं लीटाई ने बोर्ड पे क्विंशी, यांगुआ और यांगुआ की मॉम का नेम लिखा हुआ था और वो सोच रही थी कि इन दिनों के बीच में आखिर चल क्या रहा है। उसके दिमाग में यही क्वेश्चन घूमे जा रहा था कि क्विंशी और यांगुआ की शादी की बात यांगुआ की मोम को कैसे नहीं पता, क्या हो सकता है वो मिस्टर क्याओ से भी पूछती है। तो मिस्टर क्याओ कहते हैं कि या तो ये रीज़न हो सकता है कि वो लड़का अपनी माँ से ये बात छुपाना चाहता है, या फिर वो अपनी माँ के प्रेशर में आके दूसरी लड़कियों से मिल रहा है, या फिर ये बात है कि वो शायद उस लड़की पे चीटिंग कर रहा है जो उसकी वाइफ है। इन बातों को सुनकर लीडाई सोचती है कि शायद ऐसे ही हुआ होगा। फिर वो और डॉट्स कनेक्ट करती है और उसको आंसर मिल जाता है। वो सोचती है कि यांगुआ सिंगल है और क्विंशी भी अभी तक अनमैरिड है। वो हम सबसे झूठ बोल रही है कि उसने शादी कर रखी है। फिर दिखाते हैं यांगुआ रात को अपने घर पे जाता है, अपने पेरेंट्स के साथ डिनर करते हैं और अपनी मॉम से बोल देता है कि मॉम आपने अच्छा नहीं किया, आप क्विंशी की वर्क प्लेस पे ऐसे चली गई, वैसे भी उसकी लाइफ कुछ इतनी आसान नहीं है, उसकी वर्क प्लेस पे वैसे ही बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिकल रहते हैं और वो भी तो किसी माँ की बच्ची है, उसके भी तो पेरेंट्स हैं, आपने उसका दिल दुखाया, ये अच्छा नहीं किया। और फिर वो अपनी मॉम डैड से ये भी कह देता है कि पहले मैं बहुत ज़्यादा बुरा बच्चा था ना, मैं आपके कभी सेक्रीफाइस, आपके सेल्फलेसनेस को समझ ही नहीं पाया, बट अब मुझे सब समझ आ गया है। क्विंशी एक बहुत अच्छी लड़की है और वैसे भी अगर वो अच्छी भी नहीं होती, अब मुझे समझ आ चुका है कि मुझे इंडिपेंडेंट बनना है, मुझे हमेशा घर में नहीं रहना, और चाहे मैं क्विंशी के साथ रहूँ या ना रहूँ, बट अब मैं घर पे आके नहीं रहूँगा। फिर दिखाते हैं यांगुआ और उसके डैड दोनों एक साथ ड्रिंक करने लगते हैं और उसके डैड यांगुआ से बहुत ज़्यादा खुश थे। वो कहते हैं कि अब मेरा बेटा बड़ा हो चुका है। फिर दिखाते हैं Qin Wen you विवेन के साथ डिनर पे गया होता है और वहाँ पे वो काफ़ी ज़्यादा फैंसी डिश को ऑर्डर कर देते हैं। जब पे करने का टाइम आता है, Qin Wen you के पास तो बिल्कुल भी रुपए नहीं थे, ना उसका फ़ोन में चल रहे थे, ना उसके पास कोई कार्ड्स वगैरह थे। तो विवेन से कह देता है कि प्लीज़ तुम अभी पे कर दो, कार में मेरा दूसरा फ़ोन पड़ा है, उससे मैं तुम्हें पे कर दूँगा।
फिर दिखाते हैं क्वीन वेन्यू पैसों के लिए अपने भाई के घर पे भी जाता है, बट उसकी भाभी मना कर देती है कि मॉम ने हम सबसे मना कर रखा है तो कोई तुमसे ना मिले। बट क्वीन वेन्यू कह देता है कि प्लीज़ आप थोड़े से रुपए तो दे दो, तो उसकी भाभी उसको फोर हंड्रेड रुपये दे देती हैं, बट इतने रुपयों से क्वीन वेन्यू का काम नहीं चलता। बट फिर वो बेचारा क्या करता है, फिर वो सोचता है कि मैं अपने फ्रेंड से ही क्यों ना मांग लूँ, मेरे फ्रेंड्स तो बहुत सारे हैं और बहुत अच्छे अच्छे भी हैं। तो वो अपने एक फ्रेंड के पास जाता है जिसका बार था, तो वो भी क्वीन वेन्यू से कह देता है कि वो उसको और ज़्यादा कुछ नहीं दे सकता है क्योंकि उसकी बहन ने उसको लास्ट टाइम बहुत ज़्यादा धमकाया था। फिर क्वीन वेन्यू और भी अपने फ्रेंड से बात करता है पैसों के लिए, रहने के लिए, बट कहीं भी उसका कुछ इंतज़ाम नहीं हो पाता। फिर दिखाते हैं यांगहुआ बिल्कुल ड्रंक हो चुका था जब वो क्विंशी के पास आता है। क्विंशी उससे कहती है कि तुम अब अब्रॉड तो जा नहीं रहे हो, तो जैसा हमने पहले डिसाइड किया था वैसा हम कुछ नहीं कर पाएंगे, अब तुम्हें कल मेरे साथ एक लंच के लिए चलना पड़ेगा। और यांगहुआ क्विंशी से पूछ लेता है कि तुमने मुझे उस कंपनी के बारे में किसी और को बताने से इसीलिए मना किया था ना क्योंकि तुम्हारी कंपनी को उनसे कुछ पैसे चाहिए थे। दूसरी साइड दिखाते हैं यांगहुआ के डैड भी काफ़ी ज़्यादा ड्रंक थे। फिर वो यांगहुआ की मॉम के लिए बहुत सारी पोएम गाने लगते हैं और फिर ऐसे ही सोफे पे जाके सो जाते हैं। तो यांगहुआ की मॉम सोचती हैं कि ये ड्रंक होके हमेशा पोएम्स गाने लगते हैं। दूसरी साइड दिखाते हैं यांगहुआ भी काफ़ी ज़्यादा ड्रंक था। फिर यांगहुआ नहाने के लिए चला जाता है और वहाँ से आने के बाद वो क्विंशी को एक रोमांटिक पोएम सुनानी शुरू कर देता है और फिर क्विंशी को उसके बेडरूम में ले जाकर उसको गुड नाइट माई लेडी करके वहाँ से चला जाता है। उसकी बात सुन के क्विंशी बहुत ज़्यादा हंसने लगती है। फिर मॉर्निंग में दिखाते हैं क्विंशी यांगहुआ से कहती है कि उसको आज उसके साथ लंच पे चलना पड़ेगा। यांगहुआ वैसे तो मना कर रहा था, फिर क्विंशी उसको याद दिलाती है कि हमारा एग्रीमेंट है, तुम्हें इसको फॉलो ही करना पड़ेगा। फिर यांगहुआ रेडी हो जाता है। फिर यांगहुआ और क्विंशी दोनों उस पार्टी में जाते हैं। वहाँ पर सब लोग ऐसे ही देख रहे थे कि ये कौन लड़की आ गई, मगर टैंग हुई और उसका हस्बैंड उन दोनों को रिसीव करते हैं और फिर एक मीटिंग के लिए अंदर रूम में ले जाते हैं और यही एपिसोड फिनिश हो जाता है। Now episode ten. यांगहुआ से मिस्टर जिन पूछ रहे होते हैं कि तुम क्या काम करते थे क्योंकि तुम्हारी रिपोर्ट बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल थी। यांगहुआ कह देता है कि मैंने बिजनेस इन्वेस्टमेंट में काफ़ी सारा काम किया और काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें बता देता है, तो काफ़ी खुश हो जाते हैं। वहाँ पर एक दूसरे जेंटलमैन थे मिस्टर मा, वो कहते हैं कि तुम तो बहुत अच्छा काम कर रहे हो, तुम्हें तो यहीं पे होना चाहिए, तुम कौन सी कंपनी में काम करते हो।
जिसे सुनकर
जिसे यांगहुआ चुप हो जाता है। फिर क्विंशी बात संभालती है, वो कह देती है कि आप लोगों के पास मैं तो काम कर ही रही हूँ ना, आप आप लोग ये भी चाहते हो कि मेरा हस्बैंड भी यहीं पर काम करे। फिर सब लोग इसी बात को सुनकर हंसने लगते हैं। बट लीडा ही कहती है कि तुम मिस्टर मा को बता दो ना, क्या पता वो तुम्हारे हस्बैंड को यहीं पर ट्रांसफ़र करा दें, उनके बहुत ऊंचे ऊंचे कनेक्शन है। क्विंशी कह देती है कि उस सब की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जब हमने शादी की थी तभी हमने डिसाइड कर लिया था कि हम दोनों एक दूसरे के कैरियर में ऑब्स्टेकल नहीं बनेंगे। ली डाई क्विंशी के पीछे पड़ी हुई थी कि वो अपना राज खोल दे।
Qin Shi उससे पूछ ही लेती है कि तुम यहाँ पर कैसे आ गई। लीडाई भी कह देती है कि जब तुम्हें कोई रिकमेंड कर सकता है तो मुझे भी तो कोई ना कोई कर ही सकता है। फिर दिखाते हैं सब लोग लंच के लिए बैठ जाते हैं और वहाँ पे मिस्टर जिन सबको बताते हैं कि अब जैसे हमारे दो एक लॉयर जा चुके हैं तो अब हमें एक न्यू लॉयर को चूज़ करना होगा, इसीलिए आज उन्होंने ये सब मीटिंग वगैरह रखी हुई थी। फिर Qin Shi मेल लॉयर्स के साथ जाके बैठ जाती है ताकि वो उन पे थोड़ा सा इंप्रेशन जमा सके और उसको रिकमेंड करने के चांसेस बढ़ सके। और दूसरी साइड यांग हुआ सारी लेडीज़ के साथ बैठा हुआ था। अंदर Qin Shi बोर हो रही थी और बाहर यांग हुआ बोर हो रहा था। फिर Qin Shi से वो एक लोग क्वेश्चन करने लगते हैं कि आप क्या समझती हैं कि इस इंडस्ट्री में कितना ज़्यादा प्रेशर फेस करना पड़ता है। उसके जवाब में Qin Shi कहती है कि ये तो बहुत ही ज़्यादा है। फिर वो सब इस बारे में बात करने लगते हैं कि वाइफ घर पे हो तो कितना अच्छा रहता है, वो सब घर संभाल लेती है, बच्चों को संभाल लेती है। तो उसके बारे में भी Qin Shi काफ़ी कुछ कहने लगती है जिससे उन लोगों को थोड़ा बुरा लग जाता है। और बाहर यांगुआ भी अपनी वाइफ की काफ़ी तारीफ़ कर रहा होता है कि वो काम करते हुए बहुत ही ज़्यादा सेक्सी लगती है इस तरीके से। फिर दिखाते हैं यांगुआ Qin Shi के पास आ जाता है और उन सबके सामने अपनी वाइफ की बहुत ज़्यादा तारीफ़ करने लगता है, उसको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करता है, जिसको देख के सब लोग कहते हैं कि तुम्हारा husband तो तुम्हें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। फिर दिखाते हैं लीडाई को ये सब चीज़ें पसंद नहीं आ रही थी। वो यांगुआ को फ़ोन करके कहती है कि मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है कि तुम अनमैरिड हो और तुमने सब कुछ झूठ बोल रखा है, और अगर ये बात मैं सबको ना बताऊँ इससे पहले कि तुम मुझसे आके मिल लो। फिर यांगुआ लीडाई से मिलता है तो लीडाई ने अपना फ़ोन ऑन कर रखा था उसकी सारी बातें रिकॉर्ड करने के लिए। वो यांगुआ से कहती है कि तुम उस दिन मुझसे ब्लाइंड डेट के लिए आए थे ना, बट वहाँ पे तुम Qin Shi से मिल लिए, जब तुम्हारी मॉम मिली तो मुझ तब मुझे ये सारी की सारी बातें पता चली, तो तुमने ऐसा क्यों किया। यांगुआ उसका कोई आंसर नहीं देता और वो बोलने से भी मना कर देता है। फिर Qin Shi ढूंढ रही थी कि उसका husband कहीं नहीं मिल रहा, तो Qin Shi वहाँ पे आ जाती है। बट लीडाई चुप नहीं होती, वो टैंगुई के सामने ही कह देती है कि उस दिन पार्टी में जब यांगुआ आया था तो वो अपनी वाइफ के लिए नहीं आया था, वो मेरे साथ ब्लाइंड डेट के लिए आया था, जिसे सुन के Qin Shi और यांगुआ भी चुप हो जाते हैं। यांगुआ कुछ बोल ही नहीं पाता। फिर Qin Shi अपने husband से कहती है कि ये बताओ ये सब आइडिया किसका था, तुम्हारा था या तुम्हारी मॉम का था। यांगुआ कह देता है कि सब मेरी मॉम ने प्लान किया था। बट लीडाई को शांति नहीं मिल रही थी। वो कहती है कि तुम्हारी मॉम इतनी पागल तो नहीं हो सकती है ना कि सेम कंपनी के लॉयर को ही हायर करें तुम्हारी ब्लाइंड डेट के लिए, मुझे तो लगता है कि तुम दोनों ने शादी ही नहीं की और तुम झूठ बोल रहे हो। Qin Shi कहती है कि मुझे पता था कि यांगुआ की मॉम मुझे पसंद नहीं करती, बट मुझे नहीं पता था कि अभी भी वो मुझसे इतनी ज़्यादा नाराज़ हैं कि वो यांगुआ के लिए ब्लाइंड डेट ढूंढ रही हैं। फिर वहाँ पे यांगुआ बताता है कि मेरी नौकरी चली गई है, एक साल से मैं जॉबलेस हूँ। बट वो कहता है कि बट चाइना में मैं अभी आया था, फिर मैं वहीं पे अपनी कोई न्यू जॉब ढूंढ रहा था, बट क्योंकि इकोनॉमी इतनी ख़राब चल रही है कोई मुझे जॉब ही नहीं मिल रही थी, जितनी मेरी सैलरी थी पहले वाली उतनी वाली कोई मिली ही नहीं। फिर भी अब मेरे पास एक जॉब है, भले से सैलरी उतनी नहीं है बट अब मैं काम कर रहा हूँ। Qin Shi यांगुआ से कहती है कि तुम्हारी नौकरी चली गई और तुमने मुझे अभी तक बताया नहीं, अगर आज ऐसा कुछ नहीं होता तो मुझे तो पता ही नहीं चलता। यांगुआ कहता है कि मुझे डर लग रहा था अगर तुम्हें ये बात पता चलेगी तो कहीं तुम मुझे छोड़ के ना चले जाओ। तो Qin Shi उससे नाराज़ हो जाती है और वो कहती है तुम ऐसा कैसे सोच सकते हो, और फिर दोनों गले लग जाते हैं।
टैंगो इन दोनों को देख के कहती है कि पहले तुम दोनों की मैरिज कुछ ज़्यादा ही परफेक्ट थी, बट अब मुझे पता चला कि इसमें भी कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम है और अब नौकरी वोकरी छोड़ो, तुम दोनों एक दूसरे के साथ हो, ये बहुत ज़्यादा काफ़ी है। फिर दिखाते हैं मिस लैन देश छोड़ के जा रही थी अपने बैग्स के साथ और सारी ज़िम्मेदारी उन्होंने अपनी नीस टैनपिंग को पकड़ा दी थी। टैनपिंग कहती है कि आप टेंशन मत लो, आप कुछ दिनों के लिए तो जा रही हो, मैं सब कुछ संभाल लूँगी। फिर दिखाते हैं टाओ जुनहुई मिस लैन की गाड़ी का पीछा करता है, उनको जाने से रोकता है और उनसे कहता है कि अब जब आप देश छोड़ के जानी है तो आपकी बात ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेने वाला है कि आप लोगों ने इतने ज़्यादा इलीगल एक्ट्स किए हैं और फिर उसको न्यूज़ दिखा देता है कि अब आप ये देश छोड़कर नहीं जा सकते हैं क्योंकि आपके खिलाफ केस कर दिया गया है। दूसरी साइड दिखाते हैं क्विंशी और येंगवा घर पे डिनर कर रहे होते हैं और क्विंशी उसको बताती है कि अब उस कंपनी की वजह से बहुत सारे केसेस आ रहे हैं हमारी फर्म के पास, बट हमारे बॉस ने मना कर दिया है कि हम कोई भी केस नहीं लेने वाले हैं। येंगवा इसका रीज़न पूछता है तो क्विंशी कहती है क्योंकि हम पहले मिस लैन के आसपास बहुत ज़्यादा घूम रहे थे, अब उनकी कंपनी ऐसे प्रॉब्लम में आ गई है तो हम उनके खिलाफ वाले केस ले लेंगे तो इसके हमारी फर्म का इम्प्रेशन ज़्यादा ख़राब पड़ेगा। बट फिर यांगुआ कहता है कि ऐसा नहीं लगता है कि तुम्हें तुम्हारी कंपनी शायद एक दो केस ले ही ले। क्विंशी कहती है कि ऐसा मैंने भी सुना है कि हमारी कंपनी की लीडाई भी कह रही थी कि हमारे बॉस बहुत ज़्यादा एम्बिशियस पर्सन है, इतना इंपॉर्टेंट केस वो कैसे छोड़ना चाहेंगे, बट वो शायद राइट टाइम ही देख रहे हैं कि कब वो केस चूज़ करेंगे। फिर क्विंशी खुश थी कि अब हमारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है, अब टैंगुई पे भी हमको कोई शक नहीं है, लीडाई की प्रॉब्लम भी अब थोड़ी ठीक हो चुकी है, बस अब हम दोनों के बीच में एक ही प्रॉब्लम है, हमारा बच्चा। फिर क्विंशी येंगुआ से कह देती है कि हमारा बच्चा तुम्हारी बहन के पास है जो फॉरेन कंट्री में रहती है, उसके पास दो बच्चे हैं। येंगुआ कहता है कि मेरी बहन कहाँ से आ गई। क्विंशी उसको समझा देती है कि तुम्हारी बहन है, उसके बच्चे हैं और वही हमारे बेटे का ख्याल रख रही है। और फिर टैंगुई ने भी क्विंशी से कह दिया था कि तुम्हें अभी अपने बच्चे को यहाँ पर लाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी तुम्हारे प्रमोशन की बातें चल रही हैं, तो बच्चा तुम्हें उस सबसे डिस्ट्रैक्ट कर सकता है, तो जब सब ठीक हो जाए तब अपने बच्चे को यहाँ पे ले आना। इसलिए क्विंशी खुश थी कि अब उसकी सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो चुकी हैं और यहीं पे एपिसोड फिनिश हो जाता है। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and bye bye till next video.